ये क्रांतिकारी, युगांतिकारी नर्णे लेके जाती अधारित गन्ना कराने का काम शुरू किया है, उसको येन केन प्रकारेन रोक दिया है। सबसे आश्यर जनक और दुख की बात है, कि कल केंदर सरकार स्वेंग उच्छतम नयाले में इस मामले में कूद पढ़े। इतने दिन से मामला चल रहा है, कहीं उनके कान पे जू नहीं रेग रहे। न हम इस मामले के पक्ष में हैं न भी पक्ष में हैं, न हमको पक्ष में कहना हैं, न भी पक्ष में कहना हैं। सब लोग सिर्फ नियायले से एक सुत्री मांग कर रहे हैं कि इसको रोक दिया जाए उनका मालफाइड इंटेंशन तो इसी से जलगता है लेकिन बीना सारी बात समझे हम बीच में ही इस प्रक्रिया को नहीं रोक सकते हैं असपश्ट का जाती अधारित गनना के मामले में अब केंद्र सरकार और भाजपा दोनों पूरी तरह बेनकाब हो चुके हैं सब को मालूम है कि इस मामले को पहले लोग हितिया चकाओं के माध्यम से पटना उचने आले से उच्चतर ने आले तक भसीटने की और पेच पसाने की कोशिश की गई लेकिन बिहार सरकार की मुस्तेदी के कारण जब लोग हित या चिकाओं के माध्यम से वो इसे रोकने में सपल नहीं हो पाड़ हित्जे सबसे आश्यर जनक और दुख की बात है कि कल केंदर सरकार स्वेंग उच्चतम ने आले में इस मामले में कूद पड़िये उनके सॉलिसिटर जेनरल ने कल अचानक से उपस्तित होके इतने दिन से मामला चल रहा है कहीं उनके कान पे जू नहीं रेग रही थी लेकिन कल अचानक से भारत सरकार के सॉलिसिटर जेनरल ने उच्चतम ने आले में उपस्तित होकर कहा कि हमारी भी इसमें सुनी जाए और भीहारवास्यों को आश्चयर यहीं नहीं, हाश्यास्पद भी लगेगा कि स्वालिसितर जेंडरल ने मियाले को कहा कि न हम इस मामले के पक्ष में हैं ने विपक्ष में, न हमको पक्ष में कहना है न विपक्ष में कहना है, हमको कुछ बात कहनी है, अब सिर्फ इस बात का मतलब कोई समझ सकता है, कि जब न पक्ष में कहना है न विपक्ष में कहना है तो परिशान क्यों है, सिधी बात और मामले के सुनवाई चल रही है, अंतिम चरन में सुनवाई है जितने याचिका करता हैं सब लोग सिर्फ न्यायले से एक सुत्री मांग कर रहे हैं कि इसको रोक दिया जाए उनका मालफाइड इंटेंशन तो इसी से जलगता है कि और कुछ नहीं सुनिएगा बाद में अभी इसको रोक दीजिए और जब उचितम न्यायले ने ये कहा है लगातार कहा है सुनवाई के दोरा कि भाई हम पूरा मामला सुनने को तयार हैं लेकिन बीना सारी बात समझे हम बीच में ही इस प्रक्रिया को नहीं रोक सकते हैं अस्पष्ट कहा हैं तब ये सारी साजिशें जब केंद्र सरकार और भाजपा ने देखा कि विफल हो रहा है तो अंतिम अस्त्र के रूप में कलकेंद्र सरकार स्वेंग इस मामले में उच्चतम नियाले में कूद पढ़ी हैं तो अब उनको इस मुद्दे से कोई मतलब नहीं था लेकिन जब बातें अब सार्मजन को रही हैं तो अब उनको उनकी परषानी बर रही हैं और जयसा कि हमने कहा कि यहां स्याजपत दो इया है कि केंद्र कि सरकार उच्यत्म नियाले को कर यहां को नहीं करना है नियंद कि अब सुच लिजी आ जम धोण सब्सक्राइब कि अंचल्श नियर्व और अलग क्यों गए अब एक सप्ता का समय मिला है तो हम तो सर्फ बिहार के जन्ता को दिखाना चाह रहे हैं कि ये लोग किस तरीके से धीरे-धीरे बेनकाब हो रहे हैं और उनकी असली मंसा और कुछ नहीं है कि बिहार सरकार और नितीश कुमार ने जो एक ये क्रांतिकारी युगांतिकारी नुरुने लेके जाती अधारित गन्ना कराने का काम शुरू किया है उसको ये नकेन प्रकारेन रोक दिया जाए क्योंकि ये दबाव में आने वाले हैं ये अगर हो जाता है तो अलग-अलग राज्यों में भी इसकी मांग उठेगी फिर ये अभी जन्गन्ना कराने वाले हैं उसमें भी पूरे देश से ये मांग उठेगी कि भाई जातिया धारित जन्गन्ना कराई जाए तो ये परिशान है इसलिए अब इनकी कलई खुल रही है लेकिन हम लोग आभारी हैं उच्चितम ने आया लेके और हमें पूरा भडोसा है कि जिस तरीके से अभी तक इनकी साजिसें सफल नहीं हुई है भविस में भी इनकी कोई साजिस सफल नहीं होगी और उच्चितम ने आले के भी इजाजत से जातिया धारित गन्ना कर काम विहार सरकार पूरा करेगी जो देश में एक मिशाल काइम करेगा और फिर से जिस तरह किसे कई मामलों में नितीश कुमार के नितृत में बिहार सरकार में पूरे देश को रोशनी दिखाई है ये मामला उसी तरीके से एक राष्ट्री एस्तर पर नितृत है